मेरे प्रिय भाई बहनों, पवित्र आत्मा त्रि एक परमेश्वर का एक अभिन्न अंग है और हम जो विश्वासी हैं, जो परमेश्वर को प्यार करते हैं, परमेश्वर के वचन को ग्रहण करते हैं, बाइबल की शिक्षा के अनुसार हम सब विश्वासी त्रि एक परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, अर्थात पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। तो आज मैं आपके सामने इस बात के बारे में बात करूँगा कि पवित्र आत्मा, जो कि तीसरा भाग है त्रिएक परमेश्वर का, उसके क्या-क्या मुख्य कार्य हैं जिससे कि हम उसको जानें और उसके कार्य के अनुसार चलें भी। सो आइए हम उस पवित्र आत्मा के कार्यों के विषय में, जो वो हमारे लिए करता है या परमेश्वर जो हमारे लिए भेजता है, क्यों है और कैसे है। सो पहला मैं आपको बताना माँगता हूँ कि जो पवित्र आत्मा है वो अभी हमारे साथ है। जब प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा और मैं तुम्हारे लिए एक सहायक भेजूँगा, एक कंफर्टर भेजूँगा, एक जो तुम्हारी डिफिकल्ट टाइम्स में, मुश्किल समयों में तुम्हारी अगुवाई करेगा। और वो सहायक कोई और नहीं, पवित्र आत्मा के बारे में बात की जाती है। मैं आपके लिए पढ़ूँगा, हालाँकि कई पद दिए गए हैं, लेकिन मैं आपके लिए एक-एक पद ही पढ़ूँगा और आप खुद अपना दैनिक स्टडी में इसको और अधिक जान सकते हैं। पहला मैं बताना माँगता हूँ यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका चौदह अध्याय और सोलह पद। यूहन्ना उसका चौदह अध्याय सोलह पद, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, और मैं पिता से विनती करूँगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सर्वदा तुम्हारे साथ रहे। कहने का मतलब, अब प्रभु यीशु मसीह शारीरिक रूप से तो हमारे साथ नहीं है, वो 2000 वर्ष पूर्व आए, शारीरिक रूप में देहाधारी हुए और अपना बलिदान किया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे और अब स्वर्ग में है। लेकिन उसी प्रभु यीशु मसीह का पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा आज हमारे साथ है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि वो सहायक मैं तुम्हारे लिए भेजूँगा और जो तुम्हें सांत्वना देगा, तुम्हारी अगुवाई करेगा, इस प्रकार से। तो पहली बात हम देखते हैं कि जो प्रॉमिस, जो प्रतिज्ञा प्रभु यीशु मसीह ने की, वो आज पवित्र आत्मा हमारे साथ है। दूसरी बात हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा जो है वो हमें सिखाता भी है।
परमेश्वर की बातों के बारे में गूढ़ गूढ़ बातें जो हम शायद पूरी रीति से न समझ पाए, उन बातों को परमेश्वर अपनी आत्मा के द्वारा हमें सफाई से बताते हैं। और यही बात और यही प्रॉमिस, यही प्रतिज्ञा प्रभु ने की। आइए हम पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार चौदह अध्याय और छब्बीस पद। चौदह अध्याय यूहन्ना चौदह और छब्बीस पद। परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा, वह तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वह सब तुम्हें स्मरण कराएगा। तो हम देखते हैं मेरे प्रियो कि पवित्र आत्मा ही है जो कि पूरे बाइबल का रचयिता है। जैसा हम दूसरा तिमोथी तीन सोलह में पढ़ते हैं और सत्रह में भी पढ़ते हैं कि संपूर्ण पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है। जब ये परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है, अब पवित्र आत्मा से रचा गया है, तो जरूर है कि वो हमें इसके बारे में बताएगा, प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताएगा, प्रभु यीशु मसीह की गवाही देगा। जितने भी मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना और पौलुस और भी जितने लेखक थे, वे सब पवित्र आत्मा से प्रेरित होकर के पवित्र शास्त्र को पूरा किया। और आज जब हम पवित्र शास्त्र को पढ़ते हैं, परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं, तो जो बातें हमारी समझ में नहीं आती वो पवित्र आत्मा अपने धीमी आवाज में, अपने मेरे विवेक में बातें करता है। तो वो हमारा शिक्षक है। अभी जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं तो एक व्हीकल हूँ, मैं एक सिर्फ माध्यम हूँ जिसके द्वारा बातें कर रहा हूँ, लेकिन पवित्र आत्मा मेरे द्वारा बातें कर रहा है परमेश्वर के वचन के आधार पर। सो टीचर मैं नहीं, पवित्र आत्मा है, है ना? तो वो हमारा टीचर है, मेरा टीचर है, आपका टीचर है, आपका शिक्षक है। सो परमेश्वर के बारे में, प्रभु यीशु मसीह के बारे में, पवित्र जीवन के बारे में वो बताता है। फिर हम देखते हैं परमेश्वर के पवित्र आत्मा के बारे में और भी कई बातें हैं जो मैं आपके सामने रखना मांगता हूं। एक बात जिससे कि हमें थोड़ा सा होशियार रहना है, और वो ये है कि कभी-कभी हम पवित्र आत्मा को दुखित भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो व्यक्तित्व है, है? वो ही है। ही जब हम इस्तेमाल करते हैं एक व्यक्तिगत नाउन के रूप में, वो पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है और उसको हम दुखित भी कर सकते हैं यदि हम पाप में लगातार गिरे रहें या पाप करते हैं तो पवित्र आत्मा दुखित होता है। आपके लिए मैं पढ़ूंगा इफिसियों की पत्री और उसका चार अध्याय, इफिसियों की पत्री और उसका चार अध्याय और उसका तीस पद। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो। परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो, जिससे तुम पर छुटकारे के दिन के लिए छाप दी गई है, है ना। और वो हम कैसे हम पवित्र आत्मा को शोकित ना, शोकित ना करें, दुखित ना करें? इकतीस पद में लिखा हुआ है, सब प्रकार की कड़वाहट, प्रकोप, क्रोध, कला, निंदा, बैर भाव हमसे दूर रहे। जब ये बातें विश्वासी के जीवन से दूर रहती हैं तो हम पवित्र आत्मा को शोकित नहीं करते हैं। अगर हम ये बातें करते, कड़वाहट रखते हैं, प्रकोप करते हैं, क्रोध करते हैं, कला करते हैं, निंदा और नुक्ताचीनी और कानाफूसी, बैर भाव, तो हम पवित्र आत्मा को शोकित करते हैं, क्योंकि ये पवित्र चीजें नहीं है, है ना। लेकिन उसके विपरीत हमें क्या करना है? एक दूसरे पर कृपालु, करुणामय, जैसे हमने, जैसे प्रभु ने हमारे अपराध क्षमा किया, हम भी एक दूसरे के अपराध को क्या, क्या करें? क्षमा करें। तो इससे हम, इन चीजों से हम परमेश्वर की आत्मा को शोकित नहीं करते, बल्कि परमेश्वर की आत्मा खुश होती कि हम ये बातें, पवित्र चीजें करते हैं। कृपालु, करुणामय, क्षमा के आ, जीवन हम दूसरों के लिए करते हैं, क्षमा याचना की मानसिकता हमारे जीवन में है ना। तो हम देखते हैं मेरे प्रियो कि हम पवित्र आत्मा को शोकित किसी भी रीति से ना करें, चाहे कोई भी पाप हमारे जीवन में क्यों ना हो। और फिर उसके बाद हम ये भी देखते हैं कि जो परमेश्वर का आत्मा है वो हमें कई प्रकार के गिफ्ट्स भी देता है। गिफ्ट्स का मतलब दान, वरदान, पवित्र आत्मा के वरदान या पवित्र आत्मा के दान जो हर विश्वासी को दिया जाता है। उस समय जब वो प्रभु को ग्रहण करते हैं तो ये दान दिए जाते हैं। हो सकता है ये वरदान एक हो, दो हो, तीन हो। जहां तक मुझे <laughs> याद है परमेश्वर ने मुझे दो प्रकार के वरदान दिए, एक तो पढ़ाने का है और दूसरा काउंसलिंग का है। और भी मैं कर सकता हूं, लेकिन दो ये वरदान जरूर मैं पवित्र आत्मा के द्वारा उसकी सामर्थ्य में कर सकता हूं।
तो उसी प्रकार से आपको भी जब आप प्रभु, आपने प्रभु को ग्रहण किया तो आपको भी पवित्र आत्मा क्या करता है? आपको वरदान देता है। वरदान इसलिए देता है कि हम परमेश्वर की कलीसिया को मजबूत बनाएं, दृढ़ बनाएं, एक दूसरे की इस प्रकार से हम सेवा करें। यही तो है असली कलीसिया में होने की बात। मैं आपके लिए पढ़ूंगा पहला कुरिन्थियों और उसका बारहवां अध्याय। पहला कुरिन्थियों उसका बारहवां अध्याय और ग्यारह पद जो यहाँ पर लिखा हुआ है, आप ध्यान से सुनिए। परंतु ये सब प्रभावशाली कार्य वही एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वो क्या करता है? बांट देता है। अब इससे पहले आप आ, कई प्रकार के आ, जो आ, क्या बोलते हैं वरदान है वो यहाँ पर व्याख्या की गई है। जैसे कि आठवां पद से मैं आपके लिए पढ़ूंगा, क्योंकि एक आत्मा के द्वारा बुद्धि की बातें दी जाती है तो दूसरे को उसी आत्मा के द्वारा ज्ञान की बातें दी जाती है, और किसी को उसी आत्मा के द्वारा या पवित्र आत्मा के द्वारा विश्वास दिया जाता है, किसी को एक आत्मा से चंगाई करने का वरदान दिया जाता है, तो किसी को सामर्थ्य के काम करने की शक्ति और सामर्थ्य दी जाती, किसी को भविष्यवाणी की वरदान दिया जाता है, तो किसी को आत्माओं को परखने का वरदान दिया जाता है, किसी को अनेक अनेक भाषा बोलने का वरदान दिया जाता है। ये सब कार्य कौन करता है? कौन देता है? पवित्र आत्मा देता है। हो सकता है आपके जीवन में ये सब बातें वरदान के रूप में हो, मुझे नहीं पता। आ, मेरे ख्याल में जहां तक मैं सोचता हूं, हो सकता है मैं गलत भी हूं, लेकिन इतना जरूर है कि हर एक विश्वासी को, हर एक विश्वासी जो प्रभु को प्यार करता है, आपको कोई ना कोई गिफ्ट दिया गया है। मुझे दिया गया है दो गिफ्ट है? आपको भी यदि आप प्रभु में विश्वासी हैं तो कम से कम एक गिफ्ट तो है ही पक्का, एक से भी ज्यादा हो सकता है। या आपको परमेश्वर से प्रार्थना करके पूछना, प्रभु क्या गिफ्ट, क्या वरदान प्रभु परमेश्वर ने, पवित्र आत्मा ने मुझे दिया है ताकि मैं आ, सेवा कर सकूं कलीसिया की और कलीसिया की बढ़ोतरी का कारण हो सकूं। तो ये भी बात हम देखते हैं यहाँ पर पवित्र आत्मा के कार्य के बारे में, है ना। अच्छा, और भी देखते हैं और क्या बात है यहाँ पर आ, मैं पढ़ना मांगता हूँ, और वो है आ, कि जो पवित्र आत्मा हमारे प्रार्थनाओं को भी परमेश्वर के समीप लाता है। जी हाँ, the Spirit interprets and brings human prayer before the throne of Father. मैं आपके लिए पढ़ूंगा, ये कुछ कार्य हैं जो पवित्र आत्मा करता है। रोमियो उसका आठवां अध्याय, रोमियो की पत्री और उसका आठवां अध्याय 26 और 27 आ, हम पढ़ेंगे कि कैसे पवित्र आत्मा हमारी निर्बलता में सहायता करता है। हम्म, अगर हमें प्रार्थना करना नहीं आता कोई बात नहीं, पवित्र आत्मा हमसे, हाँ, हम में होकर के बातें करता है और प्रार्थना करने में सहायता करता है। ये उसके कार्य हैं। सुनिए रोमियो उसका आठवां अध्याय 26 और 27। इसी रीति से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करता है, क्योंकि हम नहीं जानते कि, कि प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भर कर जो बयान से बाहर है हमारे लिए विनती करता है। और मनों का जांचने वाला जानता है कि आत्मा की मंशा क्या है, क्योंकि वह पवित्र लोगों के लिए परमेश्वर की इच्छा के अनुसार विनती करता है। देखिए साहब, कितना इंपॉर्टेंट है मेरे भाइयों बहनों, पवित्र आत्मा के अंडर में, पवित्र आत्मा में निर्भर होने के लिए, क्योंकि वो हमारी क्या करता है, सहायता करता प्रार्थना में। अब, अब सुनिए, बच्चे को जब वो छोटा बच्चा होता है शारीरिक रूप से, तो उसको सब प्रकार की भाषा तो आती नहीं, धीरे धीरे वो मतलब सीखता है, दा दा मा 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 मा, और धीरे धीरे वो फिर बातें करता है। ठीक उसी प्रकार से नया जन्मा आत्मिक रूप से जो बच्चा होता है, आत्मिक रूप से पवित्र आत्मा उसको भी सहायता करता है कि कैसे प्रार्थना करना है। ये प्रार्थना सुनी जाएगी जो आत्मा में हो करके करते हैं। बल्कि मैं आपके लिए पढ़ूंगा, जब भी हम प्रार्थना करें तो आत्मा में होकर के प्रार्थना करें। हाँ, मैं आपके लिए पढ़ूंगा और वो पाया जाता है इफिसियों 6:18। क्या लिखा हुआ है वहां पर? यहाँ लिखा हुआ है, और हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना। ये बहुत जरूरी है मित्रों, आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो। जी हाँ, तो पवित्र आत्मा हमारे प्रार्थना करने में भी आहें भर भर के हमारे लिए सहायता करता है। प्रार्थना करने में वो हमारी अगुवाई करता है ना। तो ये बात हम यहाँ पर देखते हैं। फिर एक और बात हम देखते हैं, ये पवित्र आत्मा हमारे लिए क्या करता है, वो ये बताता है पवित्र आत्मा कि भाई हम सच में परमेश्वर के संतान हैं, ऐसे वैसे नहीं। वो हमारे अंदर एक गवाही देता है, आपके अंदर एक गवाही देता है कि आप परमेश्वर के अडॉप्टेड, हाँ, गोद लिए गए <laughs> जैसे संतान है। रोमियो उसका आठवां अध्याय सोलह पद, रोमियो की पत्री और उसका आठवां अध्याय और सोलह पद क्या लिखा हुआ है, हम वहां पर पढ़ेंगे आपके लिए। आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ गवाही देता है कि हम परमेश्वर की संतान है। आप परमेश्वर की संतान है यदि आपने प्रभु यीशु मसीह को उद्धारकर्ता करके ग्रहण किया है तो। मेरी ऐसी आशा है कि आपने किया, यदि नहीं किया तो आप जरूर प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में उद्धारकर्ता करके, प्रभु करके ग्रहण करें, अपने पापों का पश्चाताप करें। लेकिन मेरा विश्वास है कि आप में से कई लोग जो सुन रहे हैं विश्वासी हैं, परमेश्वर के नए जन्मे बच्चे हैं। तो ये पवित्र आत्मा क्या करता है? बताता है, हमारे अंदर गवाही देता, भैया तुम परमेश्वर के बेटे हो, तुम परमेश्वर की बेटी हो। और ये गवाही आत्मा के द्वारा हम तक पहुंचाते हैं। अच्छा, एक और, एक और बात हम देखते हैं पवित्र आत्मा के कार्य। हालांकि बहुत सारे कार्य हैं, मैं उसका वर्णन तो सब नहीं कर सकता, ये तो आप खुद कर सकते हैं, लेकिन कुछ मोटी-मोटी बातें जो पवित्र आत्मा हमारे लिए हमारे साथ करता है। एक चीज जो पवित्र आत्मा आपके लिए और मेरे लिए करता है वो ये है, गवाही देते समय वो हमें सामर्थ देता है कि हम परमेश्वर की सामर्थ में होकर के दूसरों को वचन सुनाएं, अपनी गवाही दें। अब देखिए ना, प्रेरितों के काम, उसका पहला अध्याय और उसका आठवां पद। प्रेरितों के काम पहला अध्याय और आठवां पद क्या लिखा हुआ है, मैं आपके लिए पढ़ूंगा। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और सामरिया में और पृथ्वी के छोर तक मेरे गवाह होगे। कहने का मतलब यह है कि जब भी हम गवाही दें, चाहे बोलने के द्वारा, जीवन के द्वारा, जैसे भी घर में, कॉलेज में, अपने जहां हम कर, काम करते, ऑफिस में, जहां कहीं भी है, हुँ? परिवार में, दोस्तों में, जब भी हम गवाही दें तो पवित्र आत्मा की सामर्थ्य में दें। और कैसे होगा? आप प्रार्थना करें मन में, पवित्र आत्मा मेरी अगुवाई कर, मुझे सामर्थ्य दे कि मैं इस व्यक्ति को तेरे बारे में बता सकूं, तेरी सामर्थ्य में होकर के बता सकूं। मैं अपने मन में ऐसी बात करता हूं जब भी हम, जब भी मैं प्रभु के बारे में दूसरों को बताने की कोशिश करता हूं या काउंसलिंग करता हूं, तो परमेश्वर मेरी इसमें क्या करता है? अगुवाई करता है। तो पवित्र आत्मा क्या करता है? हमारे जीवनों में गवाही देते समय पवित्र आत्मा हमारी अगुवाई करता है। अच्छा, एक और चीज आपको मैं बताना मांगता हूं पवित्र आत्मा के बारे में, और वो ये है कि पवित्र आत्मा प्रभु यीशु मसीह की महिमा करता है और किसी की महिमा नहीं करता। प्रभु यीशु मसीह की महिमा करता है। यदि आपके जीवन से, मेरे जीवन से मेरी महिमा होती है या दूसरे किसी ऑर्गेनाइजेशन की महिमा होती है, होशियार रहिए, वो पवित्र आत्मा का कार्य नहीं। पवित्र आत्मा का कार्य है प्रभु यीशु मसीह की महिमा। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। यूहन्ना उसका पंद्रहवां अध्याय, यूहन्ना उसका पंद्रहवां अध्याय और उसका छब्बीस पद। यूहन्ना पंद्रह अध्याय छब्बीस पद क्या लिखा हुआ है? परंतु जब वह सहायक आएगा, वो सहायक अर्थात पवित्र आत्मा आएगा, जिसे मैं तुम्हारे पास पिता की ओर से भेजूंगा, अर्थात सत्य का आत्मा जो पिता की ओर से निकलता है, तो वह मेरी गवाही देगा। वो मेरी गवाही देगा, मेरे बारे में बात करेगा, यीशु मसीह के बारे में बात करेगा, प्रभु यीशु मसीह की महिमा करेगा। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ना मांगता हूं, यसी यूहन्ना का उसका सोलहवां अध्याय और चौदह पद। सुनिए क्या कहता है परमेश्वर का वचन, तेरह और चौदह सुनिए। परंतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा, क्योंकि वह अपनी ओर से ना कहेगा, परंतु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा। वह मेरी महिमा करेगा, क्योंकि वह मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा। तो यहां पर हम देखते हैं मेरे प्रिय भाई बहनों, जो पवित्र आत्मा का कार्य है वो क्या है? प्रभु यीशु मसीह की महिमा करेगा। खैर, और भी कई बातें यहाँ पर हम देखते हैं, इतना काफी है आज के लिए, लेकिन आप जरूर और उसके बारे में अध्ययन करिए। यूहन्ना का पूरा आ, किताब पढ़िए और अधिक आपको जानकारी मिलेगी। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम पवित्र आत्मा के ऊपर डिपेंड रहें, उस पर निर्भर करें। हमारे हर एक जीवनों में आ, जो भी डिसीजन लें, हमारे दैनिक वॉक, दैनिक चलने फिरने में, आत्मिक जीवन में, अपने विवेक में पवित्र आत्मा का भरपूरी होना बहुत ज़रूरी है, ताकि हम आत्मिक जीवन, पवित्र जीवन, पवित्र आत्मा के फल के अनुसार बिता सकें। और बाइबल में लिखा हुआ है कि हम पवित्र आत्मा से पूरी रीति से नियंत्रित रहें। है बिल्कुल, अगर हम पवित्र आत्मा से नियंत्रित रहेंगे, इफिसियों पाँच अठारह में लिखा हुआ है, तो हम पवित्र आत्मा के फल लाएंगे, है ना। सो प्रियो, आशा है कि आप इस पर ध्यान देंगे और आने वाले समय में पवित्र आत्मा की जो कार्य विधि है उस पर ध्यान करके पूरी रीति से उसी पर निर्भर होंगे। धन्यवाद।